Good morning friend, जय Jagannath। Welcome to Odisha gk world. इस वीडियो में हमने डिस्कस करने वाले हैं Daily current affairs के टॉप एमसीक्यू को। हमने इस वीडियो में आज की Daily current affairs की टॉप एमसीक्यू हमने डिस्कस करेंगे। Daily current affairs की आज के पिछले जितना भी करंट अफेयर रहे इनमें से टॉप क्वेश्चन हमने एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपके सामने पहला क्वेश्चन रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who is the author of the book Life in Service which is in recently news. अभी रिसेंटली एक न्यूज़ में रही ये जो लाइफ इन सर्विस ये बुक है, ये बुक का ऑथर का नाम क्या है, हमने ये सारे के सारे डिस्कस करेंगे इसके बारे में। ये बुक का ऑथर है, option A is the right answer, S Nagesh Kumar. ये जो एस नागेश कुमार है ना, ये बुक लिखी है जो कि वेंकैया नायडू के ऊपर में, वेंकैया नायडू के ऊपर में उन्होंने ये बुक लिखी है, एस नागेश कुमार है। लाइफ इन सर्विस ये बुक है। मतलब एक्चुअली में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने जो कि ये मतलब तीन बुक, ऐसा ही तीन बुक जो कि लॉन्च की है, एंड तीन बुक का नाम नाम भी ये जो ऑप्शन में देख रहे हो उन्हीं के ऑथर का नाम भी लिखी गई है। ये जो सुब्बा राव देख रहे हो बी पर, ये है उनके द्वारा उनके द्वारा बुक लिखी गई है सेलिब्रेटिंग सेलिब्रेटिंग भारत, उनके द्वारा लिखी गई है सेलिब्रेटिंग भारत, उनके द्वारा ये बुक है। The mission and the message of Shri Venkaiah Naidu, उनके द्वारा एस सुब्बा राव की जो बुक लिखी गई है celebrating Bharat the mission mission and message of Shri Venkaiah Naidu, ये बुक है। एंड जो सी पर देखा है संजय किशोर, ये उन्हीं के द्वारा लिखी गई है जो कि महानेता बुक, ये जो कि संजय किशोर के द्वारा लिखी गई है Mahaneta book life and journey of Shri M Venkaiah Naidu के वेंकैया नायडू। एंड ये जो एम जो वेंकैया नायडू है ना, इसका फुल फॉर्म क्या है, एंड ये जो कि आंध्र प्रदेश से बिलोंग कर रहा है, याद रखिएगा मुप्पा भारूप, मुप्पा भारूप वेंकैया नायडू इसका नाम है। बॉर्न हुआ था जो कि one July nineteen forty nine में, जो कि एंड ध्यान से सुना, ये जो कि थर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट रहे इंडिया के, थर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट रहे। कौन सी ईयर से पूछे तो two thousand seventeen to two thousand twenty two. And उन्होंने भी सर्व की है, served as the ministry of housing and urban poverty alleviation, urban development and information and broadcasting ministry भी उन्होंने रहे। सो याद रखिएगा उनका नाम है एम वेंकैया नायडू, आंध्र प्रदेश से बिलोंग कर रहा है। टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में उन्हें पद्म विभूषण भी दी गई है, इंडिया की जो highest second highest civilian award है। फर्स्ट फर्स्ट सिविलियन अवार्ड आपको पूछे तो फर्स्ट सिविलियन अवार्ड ये है भारत रत्न, उसके बाद बाद जो कि Padma Vibhushan and then Padma Bhushan and last में जो है फोर्थ पर वो है पद्मश्री। याद रखिएगा सारे के सारे जो ए बी सी देख रहे हो। एंड जो डी पर देख रहे हो पीयूष को है, पीयूष पांडे। ये पीयूष पांडे जो कि रिसेंटली उनके भी एक बुक रही, that is ये जो पीयूष पांडे की जो रिसेंट बुक रहे वो है मनोज बाजपेयी, मनोज बाजपेयी। और ये जो मनोज बाजपेयी जो कि एक एक्टर है, याद रखिएगा एक एक्टर है एंड जो मतलब उनकी जो इंग्लिश वर्जन, ये मनोज बाजपेयी, ये उनकी भी एक इंग्लिश वर्जन रहे ट्रांसलेट करवाया गया है जो कि रिचित भट्ट के द्वारा, रिचित भट्ट के द्वारा। बढ़ते हैं आगे, ये रहे number two, Central Board Central Board of Direct Tax appoint whom as the new chairman of new chairman Central Board of Direct Tax appointment. Central Board of Direct Tax यानी C B D T, C B D T ने जो कि अपॉइंटमेंट करी है न्यू चेयरमैन के रूप में, उसका नाम क्या है? Ravi Agarwal. Option C is the right answer, Ravi Agarwal. And ये सी बी डी टी के बारे में बात करते हैं तो इसका स्थापना नाइनटीन सिक्सटी थ्री में करवाया गया है। याद रखिएगा ये अभी करेंटली जो कि अपॉइंटमेंट करवाया गया है Central Board of Direct Taxes tax appointment Ravi Agarwal as the new chairman. And जो ए पर देख रही हो दलजीत सिंह, ये तो एस एस बी के डी जी है, डायरेक्टर जनरल है। एंड ये जो ये जो बी पर देख रही हो माधवीपुरी बाउच, ये है माधवीपुरी बाउच जो कि एस बी आई की हेड एंड एस बी आई की मतलब फर्स्ट वुमेन चेयरमैन है माधवीपुरी बाउच। ये जो कि माधवीपुरी बुच ये है फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन सेबी की, यानी Security Exchange Board of India SEBI की जो कि फर्स्ट वुमेन वुमेन चेयरपर्सन आपको पूछे तो वो है माधवीपुरी बाउच बुच। ये है सेबी की जो कि Security Exchange Board of India की चीफ है। एंड इसका स्थापना जो सेबी है ना, इसका स्थापना कौन सी ईयर में करवाया गया? Establishment nineteen ninety two, headquarter आपको मुंबई में मिलेगा। सो, याद रखिए। एंड ये जो डी पर देख रहे हो के बी सिंह देव, ये जो कि करेंटली डेप्यूटी सी एम बने हैं उड़ीसा की है, उड़ीसा की डेप्यूटी सी एम बने। एंड डेप्यूटी सी एम भी और एक रहे प्रभाती परेडा, ये दोनों ने जो कि के B Singh Deo and Prabhati Parida deputy C M बने हैं उड़ीसा की। एंड उड़ीसा के सी एम पूछे तो मोहन माझी एंड गवर्नर है रघुवर दास। बढ़ते हैं आगे number three, National Doctor Day is celebrated on which date of July month. July month में नेशनल डॉक्टर डे ऑब्जर्व करी गई है, कौन सी डेट को? ये ऑप्शन ए सही होगा, वन July फर्स्ट, जो कि वन July को ये ऑब्जर्व करी गई है, फर्स्ट July को, जो कि ये फर्स्ट डे रहे वन July, मतलब ये जो फर्स्ट सेलिब्रेट करवाया गया था जो कि नाइनटीन नाइन्टी वन से। एंड ये जो सेलिब्रेट की जाती है ना, वो जो डॉक्टर रहे, वो एक डॉक्टर की बात एनिवर्सरी पर सेलिब्रेट करवाई जाती है, डॉक्टर विधान चंद्र जयंती, उनकी जो कि जन्म दिन पर ये सेलिब्रेट की जाती है वन July. एंड ये one July nineteen ninety one से सेलिब्रेट करवाया जा रहा है। एंड इसी साल ये डॉक्टर डे का थीम जो रहे ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की थीम थीम है थीम है ये जो नीचे देख रहे हो, healing healing hands caring hearts, इसका थीम रहे।
याद रखिएगा उन्होंने ये जो डॉक्टर विधान चंद्र जयंती, ये जो डॉक्टर विधान चंद्र है ना, ये एक डॉक्टर थे, डॉक्टर, टीचर एंड एक फ्रीडम फाइटर भी थे, freedom fighter and a social worker थे उन्होंने। एंड ये जो कि सी एम भी रह चुके हैं वेस्ट बंगाल के, वेस्ट बंगाल के भी सी एम रहे, चीफ मिनिस्टर रहे। याद रखिए उनका नाम है डॉक्टर डॉक्टर विधान चंद्र चंद्र। उनके जयंती पर ये सेलिब्रेट की जाती है जो कि डॉक्टर्स डे के रूप में वन July को नाइनटीन नाइन्टी वन से सेलिब्रेट की जा रहा है। सारे के सारे याद रखिएगा। एंड uh, उनका जो जन्म हुआ था, बॉर्न के बारे में अपने बात करते हैं तो July one eighteen hundred eighty two Bihar में हुआ था। बढ़ते हैं आगे number four, G S T day. G S T day is observe on which date every year? G S T date day एक रहे, कौन सी डेट को ऑब्जर्व करी जाती है एंड ये July मंथ में भी ऑब्जर्व करी जाती है। ये ऑब्जर्व करी जाती है वन July में, ऑप्शन डी से होगा वन July. मतलब ऐसा है कि वन July को भी सेलिब्रेट की जाती है national doctors day and one July को भी ऑब्जर्व करी जाती है जी एस टी डे के रूप में ऑब्जर्व करी जाती है एवरी ईयर। एंड याद रखिए जी एस टी का मतलब है जो कि goods and service taxes. And ये जो गुड्स एंड सर्विस टैक्सेस है ना, ये स्टार्टेड करवाया गया था वही वन July में, one July two thousand seventeen में स्टार्टेड करवाया गया था, इसलिए ये सेलिब्रेट की जाती है, याद रखिएगा। एंड और बात करते हैं तो ये जो जी एस टी के बारे में, जी एस टी मतलब ये जो देख रहे हो जी एस टी मतलब ऐसा है कि जी एस टी जो कि फोर टाइप्स की है, ये गुड्स एंड सर्विस टैक्सेस होती है। जी एस टी है मतलब आपको कितने की परसेंटेज, परसेंटेज के मामले में हमने बात करते हैं तो जी एस टी आपको पांच तरह की देखने को मिलेगा, zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent, twenty eight percent G S T देखने को मिलेगा। एंड ये जो देख रहे हो जी एस टी मतलब S G S T state government state government ने जो कि कलेक्टिंग करती है। याद रखिए जो एस जी एस टी मतलब state state goods and service taxes and ये स्टेट गवर्नमेंट ने कलेक्ट करती है। एंड जो बेनिफिट मिलती है, बेनिफिट अथॉरिटी वो है state government. And U G S T यानी union goods and service taxes, ये जो कि यू टी गवर्नमेंट के द्वारा ये पाई जाती है, कलेक्टिंग करवाई जाती है। एंड इसका जो बेनिफिट बेनिफिशियरी है वो है यू टी गवर्नमेंट। एंड जो C G S T, C G S T मतलब central central goods and service taxes, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो कि कलेक्ट करवाई जाती है एंड ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा भी यूटिलाइज करवाई जाती है, बेनिफिट होती है। आई जी एस टी यानी I G S T international goods and service taxes, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ली जाती है एंड ये स्टेट एंड सेंट्रल बोथ ही इसमें इन्वॉल्व रहे, इसमें बेनिफिट रहे। सारे के सारे याद रखिएगा। ये जी एस टी का मतलब है goods and service taxes. Day है वन July को। एंड जी एस टी आपको पूछे तो zero percent, five percent, twelve percent and eighteen percent, twenty eight percent ये मिलेगा, याद रखिएगा सारे के सारे। बढ़ते हैं आगे number five, which of the following Indian cricketer has announced his retirement from T twenty International World Cup in two in two thousand twenty four? मतलब जैसे कि आपको पता ही होगा इंडिया की जो कि जीत के बाद ये अनाउंसमेंट करवाया गया है T twenty international world cup से, जो कि उन्होंने जो कि उनकी रिटायरमेंट अनाउंसमेंट करी है वो है रोहित शर्मा, विराट कोहली, रविंद्र जाडेजा। ऑप्शन डी सही होगा, ऑल ऑफ this. याद रखिए ये जो T twenty international world cup बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि इंडिया ने ओन की है साउथ अफ्रीका को हराकर एंड सेवन रन से। यूनाइटेड स्टेट ये जो हो रहा था, ये जो कंडक्ट करवाया जा रहा था, होस्ट कर रहे थे United State and West Indies ने, एंड ये वेस्ट इंडीज़ में हो रहा था। ये याद रखिए साउथ अफ्रीका को हराकर जो कि सेवन रन से सेवन रन में जो कि ओन की है इंडिया ने। एंड ये कौन से स्टेडियम में हो रहा था ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाती है। स्टेडियम पूछे तो याद रखिए केंसिंगटन, केंसिंगटन ओवल जो कि ब्रिट, याद रखिए ब्रिज टाउन, याद रखिए ब्रिज टाउन में ये हो रहा था। और ये ब्रिज टाउन जो कि इन बारबाडोस, बारबाडोस ये स्टेडियम में हो रहा था। Stadium Kensington Oval Bridgetown in Barbados में हो रहा था। एंड सैटरडे में जो कि जून ट्वेंटी नाइन में ये कंप्लीट हुआ एंड ओन की है इंडिया ने। एंड ये रोहित शर्मा, विराट कोहली, रविंद्र जाडेजा जाडेजा जो कि T twenty international world cup से उनकी रिटायरमेंट अनाउंसमेंट करी है। And man of the match रहे वो है विराट कोहली। बढ़ते हैं आगे number six, who become the first Indian to win the win the Lancron Lancron award, ये किसने ओन की है? मतलब ये जो who become the first Indian to win the Lancron award ये दी जाएगी, मतलब अभी नहीं दी गई, दी जाएगी किससे? अभी करेंटली जो कि फर्स्ट इंडियन ये होने वाला है ये शाहरुख खान को। Option A is the right answer, Shahrukh Khan. उन्हें जो कि सिलेक्टेड करवाया गया है, जो कि ये अवार्ड दी जाएगी, शाहरुख खान को सिलेक्टेड करवाया गया है। कौन से अवार्ड? लैक्रोन अवार्ड के रूप में। बढ़ते हैं आगे number seven, Ratle power project, Ratle power project is being currently constructed on which river? कौन सी रिवर के ऊपर में ये बनाया जा रहा है राटेल पावर प्रोजेक्ट? ये है चेनाब नदी के ऊपर बनाया जा रहा है। Option C is the right answer, Chenab river. And इसमें यही है कि ये जो चेनाब रिवर के ऊपर बनाया जा रहा है, ये जो देख रहे हो फाइव मेंबर की पाकिस्तान डेलीगेशन एंड जो नेचुरल एक्सपर्ट यूनिट यहाँ विजिट की है। सो राटेल पावर प्रोजेक्ट आपको पूछे तो ये चेनाब रिवर के ऊपर में रहे। बढ़ते हैं आगे, नंबर एट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following new criminal law has been started from July one twenty twenty four. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमने डिस्कस करेंगे सारे के सारे। अभी रिसेंटली एक न्यू क्रिमिनल लॉ लॉन्च करवाया गया है, ये एक थ्री बुक है, has has been started from July one to two thousand twenty four में ये स्टार्टेड होने वाला है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो देख रहे हो कौन सी नियम लागू करवाया गया है, ऑप्शन ए पर है B N S. B N S का फुल फॉर्म क्या है? ये है भारतीय न्याय संहिता ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। एंड इसमें मतलब ऐसा है कि ऐसा मानो ये रखा गया है जो अभी की जो नियम कानून रहे थे उनके अलावा और भी कुछ भी नया लाया गया है। और इसका नाम जो कि बी एन एस रखा गया है। बी एन एस किससे रिप्लेस की है? रिप्लेस की है I P C जो था, जो इंडियन पेनल कोड था एटीन सिक्सटी को ये रिप्लेस करी है। बी एन एस ने रिप्लेस की है I P C eighteen sixty को, भारतीय न्याय संहिता ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। एंड जो बी पर देख रहा है ये बी एन एस एस, ये भी मतलब नया लाया गया है, भारतीय ये भारतीय नागरिक नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री ये भी रिप्लेस करी है, जो कि सी आर पी सी जो नाइनटीन सेवेंटी थ्री रहे उन्हें ये रिप्लेस करी है। एंड जो सी पर देख रही हो बी एस ए, ये है भारतीय सुरक्षा जो कि अधिनियम अधिनियम भारतीय जो बी एस ए भारतीय सुरक्षा अधिनियम ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री ये भी मतलब लाया गया है। ये जो ऑप्शन ए बी सी दिख रहा है ये सभी के सभी होगा, ऑप्शन डी सही होगा, मतलब बी एन एस भारतीय न्याय संहिता twenty twenty three, B N S S भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता twenty twenty three, B S A भारतीय सुरक्षा अधिनियम ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, इस सभी को मतलब लाया गया है। करेंटली July वन में ये लॉन्च करवाया गया है। हाँ, इसके लिए भी जो कि तो पार्लियामेंट में वेरियस टाइप की इशू देखने को मिला है, अपोजिशन पार्टी की तरफ से। एंड सो बस याद रखिए न्यूज़ में रहे तो याद रखिए जो बी एन एस है ना ये रिप्लेस करिए I P C eighteen sixty को। इंडियन इंडियन जो पिनल कोड रहे पेनल कोड रहे उन्हें रिप्लेस करवाया गया है एटीन सिक्सटी को। बी एन एस एस ये रिप्लेस करिए C R P C nineteen seventy three को, C R P C nineteen seventy three को रिप्लेस करिए रिप्लेस करिए। बी एस ए मतलब है भारतीय सुरक्षा अधिनियम, ये रिप्लेस करिए तो Indian evidence act evident evidence act जो रहे एटीन सेवेंटी थ्री की, ये रिप्लेस करवाया गया है। और मतलब कई लॉयर का तो ऐसे मानना है कि ये लाया गया है, ये तो उन्हें भी ये स्वीकार स्वीकार नहीं है, बट ये बस याद रखिए ये न्यू न्यूली जो कि थ्री टाइप्स की नियम लागू होने वाला है, लागू की गई है July वन से। एंड ये भी किसे किसे भी रिप्लेस करवाया गया है, जो कि रिप्लेस बी एन एस जो कि रिप्लेस की है I P C eighteen sixty, B N B N S S जो कि रिप्लेस की है C R P C nineteen seventy three and Indian evidence act eighteen seventy three की बी एस ए के द्वारा रिप्लेस करवाया गया। सारे के सारे डिटेल्स याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। आगे बढ़ते हैं number nine, which of the following women police station has achieved I S O nine zero zero one two zero one five certification? ये जो I S O nine zero zero one two thousand fifteen two zero two zero one five certification कौन सी वुमेन पुलिस स्टेशन को मिली है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उनके शानदार प्रदर्शन के लिए उन्हें जो कि दी गई है ये, मतलब आ, कौन सी पुलिस स्टेशन को ये I S O nine zero zero one certification दी गई है? ये है Itanagar police station. Itanagar option B सही होगा। ईटानगर जो कि अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है। मतलब ये क्यों दी गई है? जो क्रिमिनल एगेंस्ट, जो क्रिमिनल के अगेंस्ट वुमेन और जो चाइल्ड के लिए जो बेस्ट पुलिस स्टेशन है ना, ये यही है ईटानगर पुलिस स्टेशन, इसलिए उन्हें दी गई है। इंपॉर्टेंट हो सकता है। और ईटानगर नगर के बारे में हमने बात करते हैं तो जो अरुणाचल प्रदेश के बारे में, ये इसका कैपिटल कैपिटल जो कि अरुणाचल प्रदेश सॉरी ईटानगर हो गया, अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल ईटानगर हो गया। सी एम है पेमा खांडू, गवर्नर है K T Parnaik, Kaivalya Trivikram Parnaik. And Lok Sabha seat के बारे में बात करते हैं तो सिक्सटी। एंड सबसे ज़्यादा लोकसभा सीट आपको कौन सी प्लेस पे मिलेगा? ये मिलेगा आपको उत्तर प्रदेश में मिलेगा, एटी सीट मिलेगा। सारे के सारे डिटेल्स याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे नंबर टेन, ये रहे लास्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which country becoming the third largest democratic aviation market? Which country become the third largest democratic aviation market? Democratic largest aviation market ये इंडिया बन गया है थर्ड पर, ऑप्शन बी से होगा थर्ड। और थर्ड पर इंडिया रहे तो टॉप पर कौन रहे? टॉप पर यू एस रहे, यूनाइटेड स्टेट टॉप पर रहे, चाइना सेकंड पर रहे। एंड uh, याद रखिए ब्राजील जो कि थर्ड पर था नेक्स्ट ईयर, बट अभी के टाइम में जो कि ब्राजील को पीछे छोड़कर इंडिया ने पहुंच गया। ब्राजील फोर्थ पर था बट अभी के टाइम में इंडिया ने रहे।
सो फ्रेंड, ये आज की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना, और वीडियो आने में थोड़ा बहुत लेट हो रहा है बट मैनेज कर लेना। जितना भी डिस्कस की जा रहा है ना सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना, दोस्त के साथ शेयर भी करना मत भूलिएगा। और मिलता हूँ और एक वीडियो में और एक इंपॉर्टेंट एम सी क्यू के साथ। ये सभी क्वेश्चन का पी डी एफ आपको नीचे के टेले नीचे के Telegram चैनल रहे, लिंक रहे, इसमें ज्वाइन हो जाना, आपको मिल जाएगा फ्री में। मिलता हूँ और एक वीडियो में और एक इंपॉर्टेंट एम सी क्यू के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय जगन्नाथ।